नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। भारतीय संविधान का पार्ट नंबर थ्री लेके आ चुके हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। यूपीएसआई और एसआई के जितने सारे आपके हैं एग्जाम जो होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट उनके लिए, police के लिए, railway के लिए, ssc के लिए, लेखपाल के लिए, और भी जो एग्जाम जिसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट पूछा जाता है, भारतीय संविधान का क्वेश्चन पूछा जाता है उनके लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। दो पार्ट हम ऑलरेडी बना चुके हैं, तीसरा है ये भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अध्याय में जनता को गारंटी यानी मूल अधिकार दिए गए हैं? बताइए कौन से भाग में है मूल अधिकार। दोस्तों मैंने अभी डिस्कस किया था, अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखा है तो, यानी अगर बात करेंगे तीसरा भाग, भाग तीसरा, तो उसमें बात किया गया है, ठीक है, मूल अधिकार का। तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, हो जाएगा आपका थ्री। तो थ्री कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में है, ऑप्शन नंबर डी में तीन है। आप जानते हैं ये 12 से 35 अनुच्छेद है, आर्टिकल 12 से 35 के बीच में यह भाग तीन है, मतलब ये यहाँ से लेकर यहाँ तक भाग तीन है, ठीक है, 12 से 35। तो इसमें दोस्तों जाएं देखेंगे मौलिक अधिकार जितने सारे मूल अधिकार हैं ये सब हैं, ये गारंटी यहाँ पर दिए गए हैं, याद रखिएगा एग्जाम में। और जो इंपॉर्टेंट है भाग एक, जिसे भाग एक आपका दिया ऑप्शन में, तो यहाँ पर जानते हैं यहाँ पर भारत देश के बारे में बताया गया, या फिर कह सकते हैं कि जो संघ है, भारत एक जो राज्यों का संघ है उसके बारे में बताया गया है। और साथ साथ दो में बात करेंगे तो यहाँ पर नागरिकता के बारे में बात बताया गया है, ठीक है। तो उसके बाद भाग तीन में जो है आपका बताया गया है क्या, यहाँ पर गारंटी मूल अधिकार के बारे में। और चार आप जानते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में बताया गया है। तो ये चारों पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसमें से क्वेश्चन बार बार बनता है, रट लीजिएगा दिमाग में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? शुरू में जो था वो मौलिक अधिकार कितने दिए गए थे, तो जिन लोगों को याद है बता सकते हैं। देखिए प्रारंभ में जो था वो भैया था सात मौलिक अधिकार, ठीक है। अब जो है भैया क्या है, छह। तो जैसा क्वेश्चन आएगा वैसा प्रारंभ में बोला है तो सात रहेगा और मौलिक अधिकार कितने हैं तो छह रहेगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये सात से छह कैसे हुआ ये समझिएगा, और क्या हटा है। तो देखिए चौवालीसवां संविधान संशोधन जो है 1978 के अंतर्गत जो है एक लास्ट जो अधिकार, मतलब 1978 के अंतर्गत जो लास्ट आपका जो सातवां जो था वो था संपत्ति का जो है मौलिक अधिकार, ठीक है। तो सातवां को जो है हटा दिया गया, समाप्त कर दिया गया। अब छह जो है आपके मौलिक अधिकार हैं। पहला जो है वो समानता का जो है अधिकार है, दूसरा जो है वो स्वतंत्रता का अधिकार है, तीसरा जो है वो है क्या है, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है।
चौथा जो है वो धार्मिक स्वतंत्रता का जो है अधिकार है। और पांचवा जो है संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी, संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी जो है ये आपका पांचवा। छठवां जो है संवैधानिक उपचारों का जो है अधिकार। तो ये जो है आपके छह टोटल जो है यहाँ पर मौलिक अधिकार याद रखिएगा एग्जाम में। पहले सात था संपत्ति का अधिकार उन्नीस सौ अठहत्तर, चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया या फिर निकाल दिया गया। नेक्स्ट बात करेंगे भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से जो है लिए गए थे, मतलब कहाँ के संविधान से। आप जानते हैं कि हमारा जो संविधान बना है वो अलग-अलग देशों से कुछ-कुछ पार्ट जो है जो हमारे देश के हिसाब से इम्पोर्टेंट था, जो हमारे देश के लिए ज़रूरी था, वो हमने लिया है। तो यहाँ पर जो है ये बोला कि जो मूलभूत अधिकार है, फंडामेंटल राइट हैं, ये राइट्स जो हैं ये किस देश से लिए गए हैं, जिन लोगों को याद है बता सकते हैं। ये लिए गए भाई अमेरिका से, अमेरिका से लिया गया है। तो ये फिर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। और अभी मैंने अभी बताया कि जो अधिकार हैं वो क्या है, छह जो है मूलभूत जो है अधिकार हैं, वर्णित ये हैं। नेक्स्ट बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद बाईस, बाईस की बात कर रही है के अनुसार, ध्यान से सुनिएगा, अधिकतम कितने समय के भीतर गिरफ्तार करके हिरासत में लिए गए किसी व्यक्ति को निकटतम मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करना चाहिए। बाईस जो है अनुच्छेद कह रहा है, इसके अनुसार क्या बोल रहे हैं, अधिकतम कितने घंटे के अंदर उसको जो है निकटतम मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना होगा गिरफ्तार करने के बाद, हिरासत में लेने के बाद। ये बताइए जो है कितने घंटे के अंदर, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो जिन लोग को याद है बता सकते हैं। तो अधिकतम बोला, अधिकतम ये चौबीस घंटे के अंदर जो है ना, आप जानते हैं कि यहाँ पर जो है अनुच्छेद बाईस यानी कि आर्टिकल ट्वेंटी टू के अंतर्गत जो है किसी व्यक्ति को हिरासत में जो लिया गया है इसको निकटतम जो है मजिस्ट्रेट के समक्ष जो है प्रस्तुत करना चाहिए, ये है, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे छह वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों यानी जो शिशुओं हैं को शिक्षा का अधिकार है, ठीक है। यहाँ पर क्या बोला गया है, ये मतलब कहाँ पर है, ये कहाँ पर डिस्कशन की गई है उसके बारे में बात करेंगे। तो ए में बोला है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित है, बी में बोला गया है मूल जो है अधिकार है, सी में बोला गया है कि संविधिक, सम, सांविधिक जो है अधिकार है, और डी में बोला गया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये कहाँ पर है, ये क्या है।
याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट और इसमें से काफी क्वेश्चन बनते हैं। जो भी मैं बोल रहा हूं ध्यान से सुनिएगा, एक एक पार्ट एक एक पॉइंट। छियालीसवां संविधान संशोधन जो अधिनियम है वो है भैया 2002 के द्वारा क्या हुआ है, जो संविधान का भाग तीन है, भाग जो तीन है उसके अनुच्छेद 21 के क में जोड़ा गया है, ठीक है। इसके अनुसार क्या है भैया, छह से लेकर के चौदह साल के जो आयु के बालक हैं इनका जो शिक्षा जो है अनिवार्य है, ठीक है, और निःशुल्क है, ठीक है। और इस अनुक्रम में शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है याद रखिएगा 2009 जो है संसद द्वारा पारित किया गया है, जो अब ये याद रखिएगा, हर एक पॉइंट याद रखेंगे, जो 1 अप्रैल, ठीक है, 2010 से क्या है, लागू है, ठीक है। शिक्षा का ए, जो शिक्षा का अधिकार है ये जो है एक आप जो है मानवाधिकार भी समझ सकते हैं, ये एक मानवाधिकार भी है। तो याद रखें कब से लागू है भैया, तो 1 अप्रैल 2010 से। ये सभी पॉइंट याद रखिएगा। छियालीसवां संविधान संशोधन 2002 अधिनियम है ये, अनु जो भाग है तीन है और अनुच्छेद जो है आपका 21 के क में जोड़ा गया है, चौदह से छह वर्ष वाला, सॉरी चौदह मतलब छह वर्ष से लेकर चौदह वर्ष वाला, सॉरी, ठीक है। चलिए, तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मूल जो है अधिकार के अंतर्गत। अभी मैंने बात किया भाग तीन में जो है क्या है, मौलिक अधिकार है, ठीक है। तो ऐसे आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करेंगे संपत्ति के मौलिक अधिकार का जो है इसको कब समाप्त कर दिया गया। अभी मैंने डिस्कस किया है ये, तो आपको तो बता देना चाहिए। संपत्ति का जो मौलिक अधिकार इसको हटा दिया गया, सातवां था अब छह हो गया, ये अभी मैंने डिस्कस किया है। तो आपसे मैंने बताया कि आप उन्नीस सौ अठहत्तर याद किए ही होंगे। चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के अंतर्गत जो है इसको हटा दिया गया। और ये याद रखिएगा, एक पॉइंट आपके एग्जाम में पूछा था कि अब ये किसके अंतर्गत आ गया है, ठीक है। तो संपत्ति का जो अधिकार है वो आर्टिकल अनुच्छेद 300 के क में या 300 के एक में जो है इसको अब रखा गया है। और यह एक जो है विधिक अधिकार मात्र है, ठीक है, मौलिक नहीं है, अब विधिक अधिकार मात्र है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे संपत्ति का अधिकार एक। अब देखिए अब आ गया क्या है, अभी मैंने डिस्कस किया है भैया, अब ये मत बोलिएगा कि नहीं किया है, अभी मैंने डिस्कस किया है, वही चीज फिर से डिस्कस कर दे रहा हूं। आपका चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 द्वारा जो है ये हटा करके जो है आप जान रहे हैं कि अब क्या कर दिया गया, अब भाग जो आपको 12 है, भाग जो है वो 12 के यानी अनुच्छेद जो है 300 के क में इसको रख दिया गया है। और अब एक ये क्या है, विधिक अधिकार है। संपत्ति का अधिकार क्या है, विधिक अधिकार है, वैधानिक अधिकार है, याद रखिएगा, जिसका विनिमय जो है साधारण विधियों को बनाकर किया जा सकता है, जिसके लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता नहीं है, बदलाव बदलाव हो सकता है, ठीक है। सी राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, यहाँ पर खाली स्थान है के बिना, ठीक है, मौलिक अधिकारों का कोई मूल्य नहीं होगा। किसके बिना जो है मौलिक अधिकारों का कोई भी मूल्य नहीं है, बताइए किसके बिना भैया? देखिए शोषण के विरुद्ध के बिना मौलिक अधिकारों का, फिर उसके बाद संवैधानिक उपचारों के उपचारों का अधिकार के बिना मौलिक अधिकारों का कोई मूल्य नहीं है, या फिर आपका सी में स्वतंत्रता का अधिकार के बिना जो है, और डी में बताया निजता का अधिकार के बिना। तो मैंने अभी बताया था सबसे इंपॉर्टेंट यही है, ये इसको भीमराव अंबेडकर जी ने आत्मा भी कहा है। संवैधानिक जो है उपचारों का अधिकार, ठीक है, के बिना जो है मौलिक अधिकारों का कोई मूल्य नहीं है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। और ये अनुच्छेद जो है 32 है ये, ठीक है, संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है ये भैया अनुच्छेद 32, और इसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जी ने क्या कहा है, ये कहा है संविधान की आत्मा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, मौलिक अधिकारों का संरक्षक है कौन? संरक्षक है मौलिक अधिकारों का? कोई आपसे बोल दे रहा है कि संरक्षक कौन है, मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है, बताएँ। ये क्वेश्चन आएँगे एग्जाम में, जरूर जरूर आएगा। देखिए न्यायपालिका जो है ये मौलिक अधिकारों का जो है संरक्षक है, ठीक है। कहेंगे कि ये जो अगर आप उल्लंघन करते हैं तो न्यायपालिका यहाँ पर जो है इसकी संरक्षक है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लंघन के विरुद्ध जो अनुच्छेद 32 के तहत जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार प्रदान किया गया है, इसके तहत कोई व्यक्ति मौलिक अधिकारों का हनन की स्थिति में न्यायपालिका की शरण ले सकता है। अनुच्छेद 32 के तहत जो है सर्वोच्च न्यायालय तथा अनुच्छेद 226 के तहत जो है उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में उपचार प्रदान कर सकते हैं। दोनों याद रखिएगा, अनुच्छेद 32 जो है जो उच्चतम न्यायालय है, ठीक है, और जो है आपका मतलब सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय, और इसके बाद जो है उच्च न्यायालय यानी कि जो राज्य का होता है, ठीक है, 226 के अनुसार। तो यहाँ पर न्यायपालिका जो है संरक्षक है मौलिक अधिकारों का, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन से अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत जो है प्रवर्तित किए जा सकते हैं? कौन से जो है यहाँ पर बोला है अधिकार जो है परिवर्तित किए जा सकते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत, बताइए। अभी मैंने बताया जो उपचार हो रहा है, संवैधानिक उपचार या उसका पावर या फिर कहेंगे कि भीमराव अंबेडकर जी की आत्मा, संविधान की आत्मा जिसको कहा है इन्होंने, तो ये जो है आप किया जा सकता है मौलिक अधिकारों का, ठीक है। प्रवर्तित जो अंतर्गत प्रवर्तित जो किया जा सकता है वो मौलिक अधिकार को किया जा सकता है। मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत जो है उच्चतम न्यायालय या सर्व <clears throat> उच्चतम न्यायालय जो है या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जो है प्रवर्तित किए जा सकते हैं। यह अनुच्छेद मौलिक अधिकारों में प्रवर्तित करने के लिए संवैधानिक उपचारों का प्रावधान करता है, ठीक है। अभी इसी के बारे में डिस्कस हो रहा है लगातार, ये सब क्वेश्चन पूछा गया है अलग अलग टाइप से, इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट है, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है, इसमें कौन सा सही है ये आपको बताना है। ए में बात कर रहा है राज्य किसी भी नागरिक के भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा सकता है यदि वह दूसरे देशों के साथ भारत के मैत्रीपूर्ण संबंध पर प्रभाव डालती है। बी में बताया जा रहा है आपातकाल के दौरान स्वतंत्रता के अधिकार को स्थगित किया जा सकता है तथा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। तो कौन सा इसमें सही है वो आपको बताना है। ए बी दोनों, ए बी दोनों नहीं, केवल ए केवल बी, बताइए। जिन लोगों को याद है बता सकते हैं। तो भैया दोनों के दोनों सही हैं, ये हम डिस्कस कर भी चुके हैं और ऐसा ही क्वेश्चन लगभग में था, ठीक है, कि मान लीजिए आप जो है किस किसी और देश से मिल जाते हैं या फिर मैत्रीपूर्ण व्यवहार संबंध रखते हैं दूसरे देशों से, तो वो वहाँ पर आपका जो है आपके आ, क्या कहते हैं उसके स्वतंत्रता के जो है प्रतिबंध आपके लगाया जा सकता है। साथ साथ आप आपातकाल के दौरान भी जो स्वतंत्रता का अधिकार है ये स्थगित किया जा सकता है या प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। तो ये ए बी दोनों है, यानी कि ए राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं अगर बात करें तो अनुच्छेद 19 इसमें याद रखिएगा, इसमें अनुच्छेद 19 के दो के तहत जो है राज्य किसी भी नागरिक के भाषण एवं जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा सकता है कोई भी राज्य, ठीक है। यहाँ पर क्या बोला है, यदि वह दूसरे देशों के साथ जो है मैत्रीपूर्ण संबंधों में पर जो है प्रभाव, मतलब आप मान लीजिए हम किसी के साथ मैत्रीपूर्ण रखते हैं और तुम मतलब आप जो है कुछ और गड़बड़ कर रहे हैं, तो आपका जो है स्वतंत्रता का अधिकार या फिर आप अभिव्यक्ति की जो आपकी और भाषण का जो आप बोलने का ये सब है, इस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। अगर बात करेंगे अनुच्छेद, इसी में अनुच्छेद तीन सौ बावन का सिर्फ सुनिए, इससे आपको याद होगा, समझ में आएगा, क्वेश्चन आता जाएगा, करते जाएंगे तो, ठीक है। अनुच्छेद अगर बात करेंगे तीन सौ बावन के तहत तो आपातकाल की घोषणा होने पर जो है अनुच्छेद तीन सौ अंठावन के तहत जो है अनुच्छेद जो 19 के मूल अधिकार स्वतः जो है निलंबित हो जाते हैं, जबकि अन्य जो है आपके 20 और 21 मैंने बताया था कि ये कभी नहीं खत्म होते हैं, इसको छोड़ करके जो है बाकी सब आपके जो है निलंबित हो जाते हैं। और शक्ति जो है अगर बात करेंगे राष्ट्रपति की बात करेंगे तो अनुच्छेद आपका जो है तीन सौ उनसठ के तहत प्राप्त होता है, ठीक है, ये निलंबित हो जाता है। और शक्ति जो है राष्ट्रपति के जो है चौवालीसवां संविधान संशोधन की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको बीस और इक्कीस को छोड़ करके ये आपकी शक्ति खत्म हो जाती है, बाकी सब जो आपका मूल मौलिक अधिकार चाहे जो सब भी है सब निलंबित किया जा सकता है। ये सब याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, बहुत ही एग्जाम में पूछा जाता है। इसमें सिर्फ जो क्वेश्चन पूछा था उसका मैंने पहले ही आंसर बता दिया था, बाकी सब ये सब पॉइंट्स हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे जीवन का संरक्षण और व्यक्तिगत आज़ादी खाली स्थान है, मौलिक अधिकार के अंग है। बताना है कि कौन से जो है यहाँ पर खाली स्थान में भराएगा। जीवन का संरक्षण और व्यक्तिगत आज़ादी यहाँ पर खाली स्थान है, मौलिक अधिकार के अंग हैं, स्वतंत्रता के, संवैधानिक उपायों के, समानता के, शोषण के खिलाफ। बताइए। तो देखिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है इसमें देखिए स्वतंत्रता के ये, ठीक है, ये है आपके जीवन का संरक्षण। जीवन का संरक्षण मतलब जीवन को बचाना, अपने प्राण और दैहिक स्वतंत्रता जिसको कहते हैं कि जीवन का संरक्षण, और व्यक्तिगत आज़ादी जो है ये जो है ये मौलिक अधिकार है, कौन सा, स्वतंत्रता के जो है मौलिक अधिकार के ये अंग हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये जो मौलिक अधिकार है वो आपका 12 से 35 अनुच्छेद के अंतर्गत है। भाग जो है भैया वो है 3, और ये सब चीज़ें याद रखेंगे। पहला जो है समता का अधिकार, दूसरा जो है स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार, और चौथा जो है धर्म की स्वतंत्रता, पांचवा जो है आपका संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, छठवां जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। तो ये सब आपके इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर जो बात हो रही है कि जो है जीवन संरक्षण और जो है यहाँ पर बात हो रही है व्यक्तिगत आज़ादी, ये जो है आपका दोनों जो है ये बात हो रहा है उन्नीस भा जो आप अभिव्यक्ति की आज़ादी जिसे आप बोलने की स्वतंत्रता कहते हैं 19 में है, और 22 में आप जान रहे हैं स्वतंत्रता का अधिकार, ये सब वर्णित है। 21 प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, ये सब याद रखेंगे, अनुच्छेद में बता रहा हूँ लगातार, ठीक है। तो ये सब आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और एग्जाम में आ चुके हैं कई बार, सॉरी। नेक्स्ट और लास्ट जो क्वेश्चन है आपके, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है। प्रेस मतलब हो रहा है कि मीडिया, प्रेस मतलब मीडिया की बात हो रही है। तो ये बोल रहे हैं कि भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद है जो कि प्रेस यानी कि मीडिया की बात हो रही है, ठीक है, इसके स्वतंत्रता से संबंधित है, कौन सा अनुच्छेद है। अभी मैंने बात किया है, अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा। वाक्य अभिव्यक्ति की आज़ादी मतलब ये बोलने बोलने की जो स्वतंत्रता है वो किसके अंतर्गत है। तो अभी मैंने बात किया कि 19, मैं इसीलिए उसमें पॉइंट्स बोलता जा रहा हूँ। बार बार अगर आप वीडियो देखेंगे तो उसमें एक एक पॉइंट एक एक पॉइंट करते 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 जब वो क्वेश्चन आएगा तो आपको समझ में आएगा हाँ वो सुना तो था। तो ऐसे आप याद करेंगे, ठीक है। अनुच्छेद उन्नीस के एक के तहत जो है प्रेस यानी ये बात कर रहे हैं बोलने वाला, तो बोलने वाला कौन है, मीडिया ये तो है। तो यहाँ पर जो है इनको आज़ादी है, या फिर कह सकते हैं कि इसके अंतर्गत जो है इनकी स्वतंत्रता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे आपके संविधान से संबंधित जो कि एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, police और एसआई के जितने सारे एग्जाम है उसमें पूछे जाते हैं, railway के, लेखपाल के, ssc के एग्जाम में पूछे जाते हैं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आओ, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा। आगे भी हम इस पार्ट को कंटिन्यू करेंगे, पूरा खत्म करने का प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।